Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir Unlimited Study Zone in this special session of NDA, TGT, PGT, KVS like exams. तो आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आइए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं और आज का पहला क्वेश्चन उठाते हैं यहाँ पे। सो अवर क्वेश्चन है हमारा कि one plus three upon factorial one. Okay, देखिए क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ आपके लिए। One plus three upon factorial one plus five upon factorial two plus seven upon factorial three plus nine upon factorial four plus dot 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 up to infinity का आपको योग निकालना है, मतलब इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, तो सबसे पहले हम इसका एनवा पद बनाएंगे। जो हम इसका एनवा पद डिज़ाइन करेंगे तो देखिए ऊपर जो आपके पास बन रही है, ऊपर बन रही है वन थ्री फाइव सेवन तक की एपी बन रही है। तो इसका एनवा पद क्या होगा, ए एन इक्वल टू हो जाएगा A one plus N minus one into D का मान कितना है टू, तो ये हो जाएगा अपने पास टू एन माइनस वन, ये इसका ऊपर हो जाएगा टू एन माइनस वन। और नीचे कितना देखिए, नीचे यहाँ से वन अपॉन फैक्टोरियल जीरो से स्टार्ट हो रहा है। Okay, one upon factorial zero, one upon factorial one, मतलब फर्स्ट टर्म में इसमें एन माइनस वन आ रहा है क्योंकि सिग्मा हम नेचुरल नंबर के लिए लगाएंगे। तो यहाँ पर जो अपने पास टू एन बन गया वो कितना बन गया, टू एन बन चुका है two n minus one upon factorial n minus one, ठीक है ना, two n minus one upon n minus one. तो अब इसको किस फॉर्म में लिखा जाए कि two n minus one upon n minus one हम इसको सॉल्व कर सकें, तो हम क्या करते हैं, इसको हम सॉल्व करते हैं two n upon factorial n minus one और minus one upon factorial n minus one. Okay, तो टू को बाहर ले लीजिए। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे टी एन तो आ चुका है, बट यहाँ पे हमको एस एन लगाना पड़ेगा, एक लाइन में लिखना भूल गया आपके लिए, तो यहाँ पे एक लाइन लिख दीजिए क्योंकि एस एन यानी कि summation n tends to infinity के लिए समेशन यूज़ होगा। तो sigma n is equals to, sorry S n S n equals to sigma of T n. Okay, तो हम यहाँ पे क्या यूज़ कर रहे हैं, हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं sigma two n minus one upon factorial n minus one. Okay, और एन की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक, वन से लेके इन्फिनिटी तक यहाँ से शुरू हो रही है। चलिए, तो अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे। अंदर की चीज़ें हमें सिंप्लीफाई करनी है, बाहर से तो ठीक है लगा ही रहेगा, सिग्मा बार बार लिखने से थोड़ा सा बचूंगा मैं। तो टू एन माइनस वन को मैं लिखूंगा two n upon sigma n minus one और two n upon factorial n minus one, ठीक है, और ये माइनस वन एक काम इसको ये कर सकता हूँ मैं कि टू एन माइनस वन तो है ही है, यहाँ पर मैं एक माइनस वन और एक प्लस वन कर दूँ तो जिससे बेटर ही जल्दी सॉल्व हो जाएगा। तो सिग्मा ये हो जाएगा कितना, two n minus two plus one और अपॉन में बांट दीजिए एन माइनस वन और यहाँ पे भी बांट दीजिए एन माइनस वन। ठीक है, देखिए समेशन यहाँ पे टू कॉमन ले लीजिए और अगर आप टू कॉमन लेते हैं तो यहाँ पे कितना आएगा एन माइनस वन। अब इसको मैं ब्रेक करके लिख सकता हूँ n minus one n minus two और plus one upon n minus one. तो टू से टू क्या, एन माइनस वन से एन माइनस वन क्या हो गया कैंसिल, और टू समेशन ब्रेक कर देंगे तो one upon n minus two और यहाँ पे one upon n minus one. तो देखिए पहला पार्ट क्या जनरेट करेगा टू ई और दूसरा पार्ट क्या जनरेट करेगा ई, तो आंसर इसका कितना हो जाएगा three E. So correct answer is three E. चलिए तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन लिखिए। क्वेश्चन कहा गया है कि क्वेश्चन में ये कहा गया है कि यदि ए बी सी अंक गणितीय श्रेणी में हो, यानी कि समांतर श्रेणी में हो, ओके, समांतर श्रेणी ए बी और सी जो हैं आपके पास दी गई हैं, समांतर श्रेणी बी सी डी आपके पास दी गई है गुणेतर श्रेणी में, और सी डी ई, सी डी और ई आपको दी गई है हरात्मक श्रेणी में। तो आपको बताना है कि ए कॉमा सी कॉमा ई का मान क्या होगा। तो इसके लिए बेस्ट टेक्निक होती है आप शॉर्ट ट्रिक लगाएं। तो देखिए यहाँ पे ए बी सी आपके पास क्या ले लीजिए, आप इसको ले लीजिए वन टू और थ्री, और यदि आप इसको जीपी में टू और थ्री को ले रहे हैं तो कंडीशन क्या बनेगी, देखिए डी के लिए, डी के लिए कंडीशन बनेगी two three D, okay, two comma three comma D. तो इसमें रूल होता है B square equal to A C, तो बीच वाले का square nine equal to two into D, तो डी इक्वल टू कितना हो गया नाइन बाई टू। चलिए तो ये कितना हो गया नाइन बाई टू। अब यहाँ पे C D E H P में है तो सी कितना है थ्री, नाइन बाई टू, और एच पी के लिए यहाँ पे क्या है ई है। तो देखिए क्या रूल होता है, रूल होता है इसका कि जो जी एच पी हुआ करता है, एच पी के लिए रूल क्या हुआ करता है, एच पी के लिए रूल बताइए। तो एच पी के लिए जो रूल होता है उसको हम एक बार रिकॉल करते हैं। देखिए क्या रूल होता है एच पी के लिए, अगर ए बी सी जो है हरात्मक श्रेणी में है ए बी सी, तो क्या रूल होता है B equal to two A C upon A plus C, okay, B equal to two A C upon A plus C होता है, ये एच पी का रूल हुआ करता है। तो यहाँ पे nine by two equal to two into A कितना है यहाँ पर थ्री और सी कितना हो जाएगा E upon A plus C three plus E, ठीक है। तो यहाँ से थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा nine plus three into three nine plus three E equal to two two ज़ा फोर, और ये हो गया कितना four E. So E equals to कितना हो गया नाइन, ओके। तो थ्री बाई टू और ये भी अपने पास कितना आ गया, नाइन आ गया। ओके डन। तो अब हमें किससे पूछा गया था, ए सी ई, तो ए कितना है, वन है, सी कितना है, थ्री है, और ई कितना है, नाइन है। तो वन थ्री और नाइन कौन सी प्रोग्रेशन में है, तो वन थ्री ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, क्लियरली दिख रहा है ये किसमें है, जीपी में है। तो एक बार मैं यहाँ पर आप लोग को और बताना चाहूँगा कि जो अर्थमेटिक मीन होता है, अर्थमेटिक मीन दो नंबर के बीच का होता है, ए और बी का, A plus B by two. जो ज्योमेट्रिक मीन होता है दैट इज इक्वल टू होता है अंडर रूट ए बी, और जो हार्मोनिक मीन होता है that is equals to two A B upon A plus B, ये हार्मोनिक मीन हुआ करता है। ओके चलिए अगला क्वेश्चन मैं आपके सामने दे रहा हूँ, कुछ स्टेटमेंट मैं आपके सामने बोल रहा हूँ, उन स्टेटमेंट को आपको देख करके बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। ओके, मतलब which of the following is correct. Question है which of following is correct, ठीक है ना। कुछ स्टेटमेंट मैं आपके सामने कहूँगा। पहली चीज है बहुलक की गणना हिस्टोग्राम से की जा सकती है। ओके, मतलब फर्स्ट है mode can be calculated through histogram, mode can be computed through histogram. तो हिस्टोग्राम के लिए बोला गया है mode can be computed through histogram, मतलब बहुलक को आप हिस्टोग्राम की तुलना से निकाल सकते हैं। दूसरा लाइन है माध्यिका पैमाना स्केल बदलने से स्वतंत्र नहीं है, ठीक ना। आपको बताना है सही स्टेटमेंट कौन सा है। तो दूसरा जो चीज़ लिखी हुई है वो लिखा हुआ है median is not independent on change on scale, median is not independent on change of scale. और तीसरी आपको बात बतानी है कि प्रसरण मूल व पैदा पैमाना बदलने से स्वतंत्र है। In English it is called variance is independent of change of origin and scale. Variance is independent of change of origin and scale, ठीक है ना। मतलब कि वेरिएंस में बात करा जाए कि अगर हम variance of x minus A कर दें तो वो वेरिएंस ऑफ एक्स ही रहेगा, और अगर हम वेरिएंस ऑफ के एक्स कर दें तो वो तब भी वो वेरिएंस ऑफ एक्स ही रहेगा। और अगर वेरिएंस इंडिपेंडेंट है तो मानक विचलन स्टैंडर्ड डेविएशन भी x minus A equal to sigma of x ही रहेगा। और सिग्मा अगर आप यहाँ पे एक्स इंटू ए कर दें तो भी ये, या एक्स अपॉन एक ए कर दें तो भी ये सिग्मा एक्स ही रहेगा। मतलब ये बताया गया है कि बताइए इसमें से कौन सा सही है, ठीक है ना। कि <clears throat> कह रहा है प्रसरण जो होता है मूल व पैमाना बदलने से स्वतंत्र है। यहाँ पर तीन चीज़ें कही गई हैं, आपको बताना है इसमें से कौन सा सत्य है। तो देखिए सबसे पहली चीज़ है mode can be computed through histogram, बिल्कुल सही बात है। हिस्टोग्राम में जिसकी हाइट सबसे ज़्यादा जाती है उसके कॉरस्पॉन्डिंग फ्रिक्वेंसी को अपना क्या बोलते हैं, मॉड बोलते हैं। ओके, सॉरी, उस फ्रिक्वेंसी के कॉरस्पॉन्डिंग डेटा को हम क्या बोलते हैं, मॉड। तो mode can be computed through histogram, that is absolutely correct. अगला क्या है, median is not independent on change of scale. Exactly, बिल्कुल सही बात है। अगर आप डेटा में मल्टीप्लाई कर देते हो या डेल्टा की स्केलिंग कर देते हो तो मीडियन को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मीडियन जो होता है ज्योमेट्रिकल सेंटर होता है। अगला क्वेश्चन है variance is independent of change of origin and change of scale. तो देखिए जो वेरिएंस होता है वो ओरिजिन से तो इंडिपेंडेंट होता है मगर स्केल से इंडिपेंडेंट नहीं होता है। ओके, स्केलिंग इसमें बिल्कुल सही नहीं बैठती है। तो वेरिएंस जो होता है independent of change in origin होता है बट चेंज इन स्केल नहीं होता है। तो ये रहा इसका आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन लिखिए। अगला क्वेश्चन है polar of the origin, polar of origin zero comma zero with respect to the circle, with respect to circle x square plus y square plus two lambda x plus two mu y plus c equal to zero. मतलब आपको जो है ये, ये आपका क्या हो गया, ध्रुव हो गया, और आपको इस सर्किल पर ध्रुवी निकालनी है। ये इस सर्किल पर आपको क्या निकालनी है, पोलर निकालनी है। इस सर्किल पर इस पॉइंट से क्या निकालनी है, पोलर निकालनी है। और कंडीशन क्या कह रहा है कि कंडीशन है कि टचेस द सर्किल, ये जो पोलर आएगी this polar touches the circle, touches the circle x square plus y square equal to r square. मतलब इसकी जो पोलर आ रही है वो x square plus y square plus को इक्वल टू आर स्क्वायर को टच कर रही है, ठीक है ना। तो आपको बताना है कि कंडीशन क्या होगी। First condition c equal to r bracket में lambda square plus mu square. Second condition c equal to r, sorry r equal to c ब्रैकेट में lambda square plus mu square. तीसरा है c square equal to r square lambda square plus mu square और लास्ट है r square equal to c square lambda square plus mu square. आइए नेक्स्ट पेज में इसको करते हैं क्वेश्चन को अच्छे तरीके से। तो देखिए कंडीशन क्या दी गई है आपके पास। आपके पास जो सर्किल दिया गया है वो दिया गया है x square plus y square plus two lambda x plus two mu y plus c equal to zero. सबसे पहले कह रहा है इसके पॉइंट किस पर, इस इसके पॉइंट जीरो जीरो पर आपको क्या बतानी है, आपको इसके पॉइंट जीरो जीरो पर बतानी है पोलर का इक्वेशन। ओके, तो इसके पॉइंट जीरो जीरो पर इक्वेशन मैंने बताया था पोलर के लिए क्या होता है, x x one plus y y one plus two lambda x की जगह पुट करते हैं x plus x one upon two plus two mu y की जगह पुट करते हैं y plus y one upon two plus c equal to zero, ये पुट करते हैं। ओके, अब देखिए क्या है आपके पास x one equal to zero है और वाई वन इक्वल टू कितना है जीरो, तो पुट कर दीजिए। तो ये भी कितना हो गया जीरो, ये भी कितना हो गया जीरो, टू लैम्डा ये हो गया कितना x plus zero by two, two से टू कैंसिल हो गया, प्लस टू से टू कैंसिल कर दीजिए कितना हो जाएगा टू कैंसिल, क्या बचा mu y plus zero upon two, okay sorry two तो कैंसिल हो चुका है, plus c equal to zero. तो कंडीशन क्या बन गई अपने पास लाइन की, lambda x plus mu y plus c equal to zero. ये हमारे पास वो लाइन आ गई है जो टच कर रही है किसको, सर्किल को। ओके, और इस सर्किल की रेडियस कितनी दी गई है, x square plus y square equal to r square, मतलब सर्किल की रेडियस are है और जो हमारी ध्रुवी निकली है, ध्रुवी का समीकरण आया है पोलर का equation lambda x plus mu y plus c equal to zero. अब यदि ये टच कर रही है तो जो इसकी त्रिज्या होगी ये इस पर डाले गए लंब की लंबाई के बराबर होगी, मतलब r is equal to c upon under root lambda square plus mu square. Okay, c equal to lambda square plus mu square, ये कंडीशन हो जाएगी। तो चलिए दोनों तरफ स्क्वायर कर दीजिए दोनों तरफ, तो सी आर स्क्वायर यहाँ पे क्या हो जाएगा lambda square mu square equal to c square. तो करेक्ट आंसर क्या होगा, c square equal to r square lambda square plus mu square. तो ऑप्शन में देखिए यहाँ पे c square equal to r square lambda square plus mu square, correct option इसका है मतलब क्या थ्री ऑन नंबर। ओके, तो c square equal to lambda square plus mu square, ये करेक्ट कंडीशन इसकी बैठेगी। चलिए अगला बहुत इजी क्वेश्चन लेते हैं। The slope of the tangent at the point h comma h, okay, the slope of the tangent at the point h comma k h of the circle x square plus y square equal to a square. मतलब आपके पास कोई सर्किल है x square plus y square equal to a square, इसके पॉइंट एच कॉमा एच पर, किसके एच कॉमा एच पर खींची गई टेंजेंट का आपको क्या निकालना है, स्लोप निकालना है, खींची गई टेंजेंट का स्लोप। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकाल लीजिए, क्या होता है x x one plus y y one equal to कितना हो जाएगा X x one plus y y one equal to a square, ये होता है इक्वेशन ऑफ द टेंजेंट। अब एक्स वन की जगह भी एच है, वाई वन की जगह भी एच है, तो h x plus h y equal to कितना हो गया ए स्क्वायर। अब हमें क्या निकालना है, स्लोप निकालना है। तो यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, आप जानते हैं कि स्लोप का समीकरण होता है माइनस एक्स का गुणांक और y का गुणांक, तो m इज इक्वल टू होता है नेगेटिव, ओके, x का गुणांक यानी कोफिशिएंट ऑफ x और divided by coefficient of y, of y। Standard equation है, मतलब इसको लिख लें h x plus h y minus a square equal to zero, इससे पता चल जाता है। तो एच एक्स का गुणांक यहाँ पे कितना देखिए, यहाँ पे माइनस ऑफ एच है और यहाँ भी कितना है एच है, तो स्लोप कितना आएगा माइनस का वन, तो इसका स्लोप कितना होगा माइनस वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, क्वेश्चन कह रहा है कि a curve passes through the point five comma three, मतलब एक कोई कर्व है, ओके, और वो जो कर्व है वो फाइव कॉमा थ्री से पास हो रहा है, अच्छी बात है। और कह रहा है and at any point x comma y, x and at any point x comma y on it the products of slope of the ordinate, the product of slope and the ordinate, मतलब स्लोप का प्रोडक्ट एम और ऑर्डिनेट क्या होता है, कोई भी पॉइंट एक्स कॉमा वाई पर जो ऑर्डिनेट होता है वो वाई होता है, okay. At any point the product of slope and its ordinate equal to abscissa, abscissa मतलब एक्स कोऑर्डिनेट के इक्वल है। तो आपको बताना है उस कर्व का इक्वेशन क्या होगा, आपको बताना है उस कर्व का इक्वेशन क्या होगा। आइए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए कंडीशन क्या दी गई है m, और हम जानते हैं कि कर्व कर पर जो स्लोप होता है m होता है डी बाई डी एक्स, और कंडीशन दी गई है d by d x into y equal to x, d by d x into y equal to x. तो d by d x into y equal to x, ये कंडीशन दी गई है। तो देखिए यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, इसको यहाँ से मैं ये डिफरेंशियल इक्वेशन बनाऊंगा, इसको वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म का, y d y equal to x d x, integrate कर दीजिए तो ये हो गया y square by two equal to x square by two plus c. Okay, अब देखिए ये जो कर्व है पाँच कॉमा तीन से पास हो रहा है, मतलब x की जगह में पाँच हो जाएगा तो पच्चीस बटे दो और y की जगह नौ बटे दो, तो नौ बटे दो बराबर हो गया पच्चीस बटे दो और प्लस का कितना c, तो नौ बटे दो माइनस पच्चीस बटे दो बराबर कितना हो गया c, नौ माइनस पच्चीस माइनस सोलह बटे दो बराबर हो गया c, तो c बराबर कितना हो गया माइनस का आठ। ओके, c बराबर हो गया माइनस का आठ। तो चलिए समीकरण में हम वैल्यू पुट कर देते हैं c की, हमारे पास कर्व आ जाएगा y square upon two minus x square upon two equal to c, c मतलब माइनस का एट, माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर दीजिए। ओके, तो x square minus y square whole divided by two equal to eight, तो आंसर आ गया x square minus y square equal to sixteen is the correct answer.